किसान भाइयों, आज हम पहुंचे हैं jagatjit Company के पास और आज की इस वीडियो में हम आपको इनके StrawReaper के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। इसकी क्या खास बात है, क्यों हमारे किसानों को खरीदना चाहिए, क्या इसके ऊपर कोई सब्सिडी भी अवेलेबल है, पूरी जानकारी आपको मिलेगी। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। जो दोस्त पहली बार आए वो चैनल को SUBSCRIBE करें, जो लोग फेसबुक पे देख रहे हैं वो फॉलो करें। किसान भाइयों, हमारे साथ कंपनी की तरफ से कंपनी के रिप्रेजेंट भी हैं। तो वीर जी सत श्री अकाल।
सत श्री अकाल जी।
तो वीर जी सबसे पहले आप अपने बारे में बताएं और कंपनी के बारे में।
नमस्कार, मैं चौधरी प्रवीण Jagatjit ग्रुप से। आज मैं StrawReaper के बारे में आपको कुछ जानकारी साझी करूंगा किसान भाइयों से।
तो सर मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहता हूं कि आपके StrawReaper के अंदर ऐसी क्या खास बात है कि जिससे कि किसान भाइयों को यही रीपर खरीदना चाहिए।
हमने इस पे पाउडर कोटिंग पेंट इस्तेमाल किया जिससे इसकी लाइफ और ज़्यादा बढ़ जाती है। जो अमूमन जो StrawReaper आती है वो चार एम एम प्लेट बॉडी में बनती है।
जी।
जो हम रीपर बनाते हैं वो पाँच एम एम प्लेट बॉडी में बनाते हैं, जिससे इसकी स्ट्रेंथ जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और हम कम से कम इसमें वेल्डिंग का इस्तेमाल करते हैं और जो वेल्डिंग भी करते हैं वो मिग वेल्डिंग यूज़ करते हैं, जिससे इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा बनी रह जाती है। अगर ये इसकी ऑल ओवर इसके रीपर की बॉडी की बात की जाए, उसके बाद जो रीपर आती है वो अमूमन जो ये कटर बार है ये सात फीट मैक्सिमम होता है। अब हमने जो कटर बार इस्तेमाल किया है वो साढ़े सात फीट कटर बार इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से किसान भाई अपना काम जल्दी कर सकता है। जो इसके रीपर के बड़े पार्ट्स हैं, जैसे कि ये ओगर असेंबली है, ये सबसे बड़ा पार्ट आता है, या जी नीचे इसके रोड़ा ट्रे लगी हुई है, या टायरों का जो हम नॉर्मली धुरा बोलते हैं, ये सब हम असेंबली लाइन पे ही फिट करते हैं, जिसकी वजह से इनमें कोई किसी तरीके की पेंट क्वालिटी पे असर नहीं आता और किसी तरीके का कोई स्क्रैचेस नहीं आते हैं। और जो अगर ओगर की बात करें, हमने यहाँ पे स्ट्रिप पत्ती, टेम्पर्ड पत्ती का इस्तेमाल किया है, जो मुड़ती नहीं है, बेंड नहीं होती है, जिससे अंदर रोड़ा जाने की संभावना बहुत कम हो जाती है। और अगर हम बात करें इसके थ्रेशर डिज़ाइन की, वो अपने आप में बहुत यूनिक है, क्योंकि हमारे अमूमन क्या होता है, जो रीपर होती है उसमें दो नट बोल्ट से एक ब्लेड खुलता है, अपने दो नट बोल्ट से दो ब्लेड खुलते हैं। अगर एक किसान भाई को अपने ब्लेड बदलने में चार से पाँच घंटे लगते हैं तो अपना काम वो ढाई से तीन घंटे में मैक्सिमम हो जाता है। उसके बाद एक और मैं आपको ख़ास बात बताऊं, जो हमने इस पर गियर बॉक्स इस्तेमाल किया है, ये ट्यूबलर गियर बॉक्स है। किसान भाई समझेंगे, जैसे हम रोटावेटर लेते हैं, रोटावेटर में ट्रांसमिशन शाफ्ट होती है जिससे साइड की गियर को मूवमेंट मिलती है। और जो अमूमन जो रीपर में गियर बॉक्स इस्तेमाल हो रहे हैं वो क्रॉस टाइप के हो रहे हैं, क्रॉस टूटने की शिकायत आ जाती है। हमने फुली गियर ऑयल से भरा हुआ हमने जो ट्यूबलर गियर बॉक्स है वो इस्तेमाल किया है, जिससे किसान भाई को भरे सीज़न में गर्म होने से या फिर कोई क्रॉस टूटने से कोई इस तरह की शिकायत नहीं आती है। जो बेरिंग्स है वो हम अव्वल दर्जे के लगाते हैं, टायर है वो हम जो मार्केट के लीडर हैं उनके टायर इस्तेमाल करते हैं। अगर बात करें हम पुलिस की, पुलिस हम बेस्ट टू बेस्ट लगाते हैं। अगर बात करें हम जो बेल्ट हैं, वो बेल्ट जो मार्केट के लीडर हैं अच्छे बेल्ट्स वाले, उनकी बेल्ट इस्तेमाल करते हैं। टोटली जितने भी मूविंग पार्ट्स हैं वो टोटली कवर हैं, जिससे किसान भाई को कोई दुर्घटना का शिकार नहीं होना पड़ता। सर जो हमारी ओगर असेंबली है ये हमारी पेटेंटेड है, डिज़ाइन इसका हमने पेटेंटेड कराया है। और जो हमारी थ्रेशर असेंबली है जिस जो जिसमें एक दो नट बोल्ट से एक ब्लेड खुलता है अमूमन, और हमारा दो नट बोल्ट से दो ब्लेड खुलते हैं, वो हमारा डिज़ाइन ऑलरेडी पेटेंटेड है, जिसकी वजह से ये हमें कुछ अलग बनाती है। और जो मार्केट में एक अभी जो ट्रेंड चल रहा है सिंगल बॉडी का, वो हमने जगतजीत ने ही इंट्रोड्यूस किया था मार्केट में कि हमारी जो पूरी की पूरी रीपर की जो बॉडी है वो सिंगल सीट से बनती है, वो हमने ही इंट्रोड्यूस किया था मार्केट में। पहले भी जगतजीत एक ओनली कंपनी थी मार्केट में जो आफ्टर पेंट फिटिंग करती थी, और अभी भी जगतजीत ही अकेली ऐसी कंपनी है जो आफ्टर पेंट फिटिंग दे रही है। और किसान की डिमांड के हिसाब से हमने अभी जो रिसेंटली हमने पाउडर कोटिंग और शॉर्ट ब्लास्ट प्लांट लगाया है वर्ल्ड क्लास, जिसकी वजह से हम किसानों को और अच्छा पेंट क्वालिटी दे पा रहे हैं।
तो सर मैं आपसे जानना चाहता हूँ इस StrawReaper से जो आ, किसान भाई इसको एज ए कमर्शियल यूज़ करते हैं और किसानों के लिए भूसा बनाने का, तूड़ी बनाने का काम करते हैं, तो उससे वो कितना अर्निंग कर सकते हैं?
बिल्कुल। अमूमन जो हज़ार से बारह सौ रुपये पर ट्रॉली का आजकल एक चार्ज करता है किसान भाई, तो उससे जो ऑन एन एवरेज है वो कम से कम तीस से बत्तीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस तक ट्रॉली आराम से वो एक दिन में बना सकता है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक दिन में वो पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये का काम करता है सीज़न में।
एक दिन में जी।
कुछ किसान ऐसे, किसान भाई ऐसे भी हैं जो चालीस चालीस ट्रॉली भी बनाते हैं। वो डिपेंड करता है आपका ट्रैक्टर कैसा है या आपकी जो फसल है वो कैसी है, उसके हिसाब से हो जाता है, ज़्यादा भी बना लेते हैं।
जी।
लेकिन ऑन एन एवरेज एक दिन में अट्ठाईस से तीस ट्रॉली एक किसान भाई बना लेता है। और
तो यानी कि इससे किसान एक दिन में पैंतीस से चालीस हज़ार का टर्नओवर आराम से कर सकते
बिल्कुल आराम से कर सकता है। वो अपना तेल, अपना दिहाड़ी और अपने जो मशीन है उसकी कीमत निकाल के भी वो एक अच्छा प्रॉफिट कमा लेता है एक सीज़न में, जिससे मशीन फ्री हो जाती है, उसके सारे खर्चे निकल जाते हैं और फिर भी उसको एक अच्छी आमदन हो जाती है। अमूमन चार सौ, साढ़े चार सौ तक ट्रॉली एक नॉर्मली किसान बिल्कुल अच्छी ऑन एन एवरेज बना लेता है, जिसकी वजह से उसको अच्छी आमदनी होती है।
तो सर मैं जो आम किसान का सवाल होता है कि कितने टाइम में इससे वो ट्राली अपनी भर सकता है और प्रोडक्टिविटी उसको कितनी मिलती है?
ऐसा है सर, जो ट्रॉली भरने की बात है वो डिपेंड करता है कि आपकी फसल कैसी है।
जी।
अगर आपकी फसल बहुत अच्छी है, भारी फसल है, तो भूसा भी बहुत जल्दी उसमें ट्रॉली भरेगी।
जी।
अगर फसल हल्की है तो उसमें हो सकता है थोड़ा समय लगे। लेकिन हमने जो ऑन रिकॉर्ड हमने ट्रॉली का जो मेज़रमेंट किया था वो हमारा हाईएस्ट आया था पंद्रह से पंद्रह से सोलह मिनट एक ट्रॉली का।
जी।
जी।
तो सर मेरा एक सवाल ये रहेगा कि फार्मर को ना सीज़न बहुत सीमित टाइम का होता है।
बिल्कुल।
अगर हम HARYANA, PUNJAB, UP की बात करें तो सीमित सीज़न पंद्रह से बीस दिन मैक्सिमम एक महीने तक जाता है।
जी जी।
तो उसको सर्विस कैसी मिले इसकी बहुत श्योरिटी रहती है किसान को।
बिल्कुल बिल्कुल। अमूमन किसान की दो प्रॉब्लम्स होती हैं। एक तो किसान भाई ये कहता है कि हमारा ट्रैक्टर लोड ले रहा है, ट्रैक्टर दब रहा है, वो काम आपकी पुली ने सेट करना है, वो एज़ पर आरपीएम होता है, अकॉर्डिंग टू ट्रैक्टर होता है।
जी। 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 जी।
दूसरा ये होता है कि हमारा ये जो मशीन है वो भूसा या तो मोटा बना रही है या महीन बना रही है, वो काम जाली ने करना है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
जिस हिसाब से एरिए एरिए की डिमांड होती है, कहीं पे भूसा महीन चलता है, अगर आप एमपी मध्य प्रदेश की बात करिए वहाँ बहुत महीन भूसा चलता है, PUNJAB में थोड़ा सा मोटा भूसा चलता है, HARYANA में नॉर्मल चलता है।
जी। मोटा चलता है।
तो जिस हिसाब से हमारे किसान भाई हमारे एजेंसी को या हमारे डीलर को ऑर्डर करते हैं उस हिसाब का हम जाल प्रोवाइड करते हैं और उस अग, उसी हिसाब से हम इसकी आरपीएम मैच करके पुली की देते हैं। अगर आपका भूसा बिल्कुल सेट है, आपके ट्रैक्टर के आरपीएम सेट हैं, तो 90% कोई भी प्रॉब्लम आती ही नहीं है। उसके बाद एक परसेंट दो परसेंट रह जाता है, मशीनरी है, हो सकता है कोई बैरिंग ख़राब हो जाए या फिर गियर बॉक्स में कोई आवाज़ आने लग जाए, ये मशीन के हिसाब से आ सकती है। लेकिन हम उसके लिए जो हमारा सीज़न टाइम होता है ट्वेंटी फोर आवर्स हम बिल्कुल तैयार रहते हैं। हमारी जो गाड़ियां हैं वो सर्विस ऑन फील्ड देती है, एक सीज़न की हम इसकी फुली वारंटी देते हैं और जिसकी वजह से किसान हम पे भरोसा करता है।
ओके। जी। तो क्या इस प्रोडक्ट के ऊपर कोई सब्सिडी भी अवेलेबल है?
इस पे सब्सिडी भी अवेलेबल है, जैसे इस टाइम उत्तर प्रदेश सरकार है, HARYANA सरकार है, मध्य प्रदेश सरकार है, राजस्थान सरकार है, इस पे सब्सिडी देती है।
जी।
और हमारा जो प्रोडक्ट है वो फुली मतलब कि टोटली अप्रूव है और हम इस पे सब्सिडी ले सकते हैं किसान भाई। हर एक जगह की अलग-अलग सब्सिडीज़ होती है। कहीं पे जैसे अगर हम बात करें UP में जो सब्सिडी है इसकी वन लाख के आसपास है, एमपी में इसकी डेढ़ लाख के आसपास है।
एग्जाम्पल दोगे सर आप पे?
रिसेंटली अभी HARYANA में सब्सिडी चल रही है जो तिरसठ हज़ार रुपये है।
सर स्पेयर पार्ट का कोई इशू की प्रॉब्लम हो?
स्पेयर पार्ट देखिए, वैसे तो हम एक साल एक सीज़न के लिए हमारी फुली वारंटी होती है, लेकिन फिर भी कुछ फास्ट मूविंग आइटम होते हैं, वो हमारे डीलर के पास भी चौबीस घंटे अवेलेबल रहते हैं और हमारी जो टीम्स जाती हैं उनके पास भी अवेलेबल रहते हैं। वो हम अगर कोई चीज़ ब्रेकेज हो गई है, उसको ऐसा नहीं कि उसको कोई रिपेयर नहीं करते, हम वो पार्ट ही निकाल लेते हैं और दूसरा पार्ट लगा देते हैं। अमूमन क्या होता है कि कोई चीज़ उसको रिपेयर कर रहे हैं, हम रिपेयर नहीं करते, सर्विस इतनी फास्ट देते हैं कि हम वो उसका पार्ट ही उठा लेते हैं और नया पार्ट एज इट इज़ लगा देते हैं।
तो सर मैं जानना चाहता हूँ कि एडिशनल सर्विस भी आप फार्मर के लिए अवेलेबल कराते हैं?
सर अमूमन पूरे ऑल ओवर इंडिया की मार्केट में जितने भी StrawReaper हैं वो सिंगल जाल के साथ आते हैं।
जी।
हम ग्राहक की किसान भाई की सहूलियत के लिए दो जाल हम प्रोवाइड करते हैं, जिससे क्या होता है जब फसल कटती है उस टाइम उसमें नमी होती है, मॉइस्चर होता है, जिसकी वजह से जो जाल है वो ज़्यादा सरिये का इस्तेमाल करना पड़ता है। अमूमन जैसे फॉर एग्जांपल हमने चौवन सरिये का जाल इस्तेमाल किया, लेकिन जब बिल्कुल फसल सूख गई है, भूसा सूख गया है, उसके बाद उसमें क्या पता 48 का या 45 का जाल चलने लग जाए। तो जिस हिसाब से किसान हमसे सरिये की या जाल की डिमांड करता है उस हिसाब से हम प्रोवाइड करते हैं। और हम दो जाल इसीलिए प्रोवाइड करते हैं, जो हमारा रेट है या जो भी हम सर्विसेज देते हैं या किसान भाई को मटेरियल दे रहे हैं, उसमें हम दो जाल देते हैं इसमें, जिसकी वजह से किसान भाई अपनी सहूलियत के हिसाब से नमी, मॉइस्चर के टाइम पे नमी वाला जाल इस्तेमाल कर सके और सूखे के जब फसल बिल्कुल सूख जाती है उस टाइम रेसिड्यू का, सूखे का इस्तेमाल कर सके।
एक एक बात ये होती है सर, सीज़न के टाइम तो चलो आपकी वारंटी है, आप मान के चलो किसी को आपका प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हो चार साल हो गए, तब आप उसको पेड सर्विस देते हो उस टाइम भी?
बिल्कुल। बिल्कुल हम पेड सर्विस देते हैं। ऐसा बहुत जगह होता है कि हमारी अगर टीम गई हुई है तो अगर सड़क किनारे कोई रीपर चल रहा है कि जी मेरे रीपर में ये प्रॉब्लम आ रही है और मैं पिछले तीन साल से आपका इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो उसका एक जेन्युइन रीज़नेबल जो प्राइस होता है पार्ट्स का, अगर वो हम कर देते हैं। अमूमन कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जो हम फ्री ऑफ कॉस्ट भी चेंज कर देते हैं, कुछ पार्ट्स होते हैं जिनका हम पैसा लेते हैं, वो भी बिल्कुल रीज़नेबल कॉस्ट पे और उसकी लेबर चार्जेस हम फ्री कर देते हैं।
तो सर मैं जानना चाहता हूँ इस प्रोडक्ट की लाइफ कितनी है सर?
सर ऐसा है, वैसे तो जो हमने इस पे जितने भी पुर्जे लगाए हैं वो बहुत ही अव्वल दर्जे के लगाए हैं, जिससे इसकी लाइफ बहुत अच्छी रहती है। हमारे बहुत से किसान भाई ऐसे भी हैं जो पंद्रह पंद्रह सत्रह सत्रह साल से हमारी जो StrawReaper है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऑन एन एवरेज हम अगर किसान अच्छे से चलाता है तो हम इसे दस से पंद्रह साल मान सकते हैं इसकी। कुछ पुर्जे ऐसे होते हैं जो टाइम टू टाइम बदलने पड़ते हैं, जैसे इसका जाल है वो टाइम टू टाइम आपको बदलना पड़ेगा।
टाइम टू टाइम बदलने पड़ते,
इसके अंदर जो ब्लेड लगे हैं वो टाइम टू टाइम आपको जिस हिसाब से आपकी कंजप्शन है उस हिसाब से बदलने पड़े।
सीज़न से पहले आप रिपेयर कर सकते
बिल्कुल, उसके पहले आप रिपेयर कर सकते हैं। हमारी StrawReaper की जो रीसेल वैल्यू है ना वो मार्केट में सबसे अच्छी है। मार्केट में ये पैसा बहुत कम तोड़ती है।
जी सर, कितने एचपी का ट्रैक्टर इसके लिए काफ़ी रहता है?
तो जैसे इसका 45 एचपी एंड अबव के ट्रैक्टर इसमें हम इस सब काम करते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
सारे काम करेंगे। मिनिमम रिक्वायरमेंट पैंतालीस एचपी।
45 एचपी पे आराम से चलती है।
तो सर मैं आपसे बात जानना चाहता हूँ कि इस प्रोडक्ट को ख़रीदने का क्या माध्यम है और इसका प्राइस कितना है?
ऐसा है सर, हमारे करीब करीब हर एक स्टेट में जो हमने स्टेट कवर किए हैं उनमें हमारे तहसील वाइज या डिस्ट्रिक्ट वाइज हमारी एजेंसीज़ हैं, जो हमारे बिजनेस एसोसिएट्स हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वहाँ से आप इनको परचेज़ कर सकते हो और इनकी सर्विस भी ले सकते हो। जैसे HARYANA है, PUNJAB है, UP है, राजस्थान है, ये हमारे फुली कवर हैं। करीब करीब हर एक डिस्ट्रिक्ट में आपको हमारे एजेंसीज़ अवेलेबल हैं, जहाँ से आप मटेरियल हमारा जगतजीत ग्रुप के सारे इम्प्लीमेंट्स परचेज़ कर सकते हो। बाकी जो हमारे डीलर साहिबान बैठे हैं उनके पास सारी डिटेल्स होती है और कस्टमर या किसान भाई आराम से जाके इसके प्राइजेस ले सकता है।
तो सर आपसे कांटेक्ट कैसे कर सकते हैं?
जैसे सर हमारे जो हमारी वेबसाइट है उस पर भी हमारे सारे नंबर, कॉन्टैक्ट्स, हमारी डिटेल्स वहाँ पे शेयर की हुई है। सर्विस डिपार्टमेंट के लिए भी हमारा एक अलग से नंबर है। हमारा एक तरह से जैसे कॉल सेंटर होता है वैसे हमारा सर्विस डिपार्टमेंट्स के नंबर हैं और आपकी स्क्रीन पे नीचे अवेलेबल हैं, जिनसे आप कांटेक्ट कर सकते हो। और किसी बिजनेस पर्सन के हिसाब से किसी ने हमसे हमारे से जुड़ना चाहता है, बिजनेस एसोसिएट्स कर हमारे जो हमसे काम करना चाहते हैं डीलर साहिबान, उनके लिए भी हमारे नंबर जो है वो स्क्रीन पे अवेलेबल हैं, जो हमसे जगतजीत ग्रुप फैमिली के साथ जुड़ सकते हैं।
जी तो सर आपने समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.
मैं भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा और सभी किसान भाइयों को जगतजीत ग्रुप की तरफ से बहुत बहुत नमस्ते।
तो किसान वीरों, आपने जैसे जाना कि इसकी पेंट की क्वालिटी हो, चाहे इसके मटेरियल यूज़ किया गया है उसकी एमएम कितनी है, तो सभी चीज़ें मायने करती हैं कि एक प्रोडक्ट में कितनी क्वालिटी है। बेशक आपको देखने में वो प्रोडक्ट सेम लग रहा है, लेकिन उसके अंदर यूज़ कैसे किया गया, बनाया कैसे गया है, वो बहुत मायने रखता है। तो हमने आपको बारीकी से बताया कि ये रिपर बना कैसे है और इसकी क्वालिटी कैसी है, वो भी आपने जाना। उम्मीद है आपको एक शानदार जानकारी देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, अगर आपको ये जानकारी काम की लगी है और किसानों के साथ शेयर कीजिए। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।